mira bhayandar में एक दिल दहला देने वाली वारदात सामने आई, जिसको सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। दरअसल मामला mira bhayandar पश्चिम का है, जहां एक कलयुगी पिता ने दो साल की मासूम बच्ची का गला घोंटकर मौत के घाट उतार दिया, जिससे परिवार में कोहराम मचा है। परिजनों ने दरिंदे पिता के खिलाफ मामला दर्ज कराया। वहीं इस मामले को लेकर वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक ने जानकारी देते हुए बताया कि मामला bhayander पश्चिम का है, जहां सौतेले पिता ने दो साल की बच्ची का गला घोंटकर जान ले ली, जिसकी जांच चल रही है।
नमस्कार, मैं Sachin दुबे, आप सभी दर्शकों का Indian citizen tv में स्वागत है। इस समय हम bhayander वेस्ट की जो पुलिस चौकी उसके बाहर खड़े हैं और यहाँ पर एक मामला दर्ज हुआ है जो इंसानियत को शर्मसार करते हुए नजर आता है। mira bhayandar की इस पुलिस स्टेशन में एक दो साल की बच्ची का गला दबाकर हत्या का जो मामला है वो सामने आया है। इस मामले पर जो यहाँ के सीनियर वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक हैं एम बी पाटिल, उन्होंने शिकायत तो दर्ज कर ली है और जो उस बच्ची के माता पिता हैं वो भी आ चुके हैं। कहा जा रहा है कि उस बच्ची के जो सौतेले पिता थे उन्होंने ही उस बच्ची का गला घोंटकर हत्या कर दी है। इस पर सीनियर पी आई ने क्या जानकारी दी है, आइए आपको एक बार दिखाते हैं।
ये दो तारीख को सुबह साढ़े नौ बजे साढ़े नौ बजे की बात है। ये जो मैं जो बच्ची है दो साल की, ये अपने माँ और वो माँ का दूसरा पति इनके साथ में रहा करती थी। लेकिन ये जो बच्ची है ये उसके पहले वाले पिताजी की संतान थी और फिर ये दूसरा जो पति है उसका, उसको ये चाहता नहीं था क्योंकि उसकी बेटी नहीं थी। और उस दिन सुबह से वो रो रही थी। माँ साढ़े आठ बजे उठ करके काम पे चली गई थी और ये सुबह से रो रही थी। उसके उसने इरिटेट होकर के उसका नाक और मुंह दबा के मार दिए। हाँ, हमने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। उसको पोस्टमार्टम करने के बाद बच्ची का एग्जैक्ट मौत मरण मृत्यु का कारण पता चला हमको। हमने तुरंत आरोपी को पकड़ लिया और धारा तीन सौ दो के तहत हमने मुकदमा दायर करके उसको अरेस्ट किया और मेहरबान कोर्ट ने उनको सात तारीख तक पुलिस कस्टडी रिमांड दिया है।
मेरे को खाली इतना ही बोले थे कि लड़की गिर गई है घर पे गैस के ऊपर, और बोले कि दवाखाना में आ जा किधर भी है तू। तो मैं साहब जब दवाखाना गई ना तो मेरे को डॉक्टर, मैं लड़की को पहले देखने गई थी, देखी तो मैं डॉक्टर को जाके पूछी कि क्या हुआ नहीं हुआ, और डॉक्टर लोग ने बोला कि ये मतलब जब तक लेके आए तब तक लड़की मतलब ऑफ हो गई।
और कुछ ज़्यादा मेरे को बताया भी नहीं है लोग ने। क्या वो जिसने किया उसने भी मेरे को कुछ नहीं बताया कि कैसा हुआ क्या हुआ, कुछ भी नहीं बताया मेरे को मेरी लड़की के लिए। खाली डॉक्टर ने खाली इतना ही बोला कि लड़की जब तक लेके आया तब तक वो ऑफ हो गई है। सुबह सुबह ये हादसा हुआ है, मतलब आठ बजे के आसपास उसका ये सब कर दिया है उसको। मैं ऐसा तो कैटरेस पे जाती हूँ, उस दिन भी जा ही रही थी, गई थी, और तब तक मेरे को सुबह ये बात मालूम पड़ा, नौ साढ़े नौ बजे के आसपास ये सब कुछ मुझे मालूम पड़ा। और घर पे भी किधर गई नहीं, मैं डायरेक्ट दवाखाने में ही गई हूँ, टेम्बा टेम्बा हॉस्पिटल में गई थी। मैं कुछ नहीं चाहती, खाली मैं लड़की को न्याय देना, सबसे दिखो, सब लोग से भी यही कर रही कि मेरी लड़की को जो भी जो भी इसने किया उसको बड़ी कड़ी से कड़ी सज़ा दो, और मेरी लड़की के लिए दुआ करो बस कि इसने जो किया है ना, जो ये इस लड़के ने किया है ना, किसी और लड़की के उस किसी और बच्चे के साथ भी नहीं होना चाहिए ये सब बस। और।
Senior P I M B Patil ने जानकारी देते हुए बताया कि यह बच्ची का सौतेला बाप था और इसके ऊपर तीन सौ दो के तहत मामला दर्ज कर लिया गया है और कोर्ट से इस आरोपी को लेकर सात तारीख तक की हिरासत भी मिल चुकी है। पुलिस अपनी आगे की जो छानबीन है उसमें जुट चुकी है और अब आने वाले समय में पता चलेगा कि इस मामले में और नया क्या खुलासा होता है। तब तक के लिए बने रहें Indian citizen tv के साथ। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।